प्लीज आप मेरे से VedicCulture सीखेंगे, आप वैदिक विद्या सीखेंगे, आप एडवांस वास्तु सीखेंगे, आप वैदिक एस्ट्रोलॉजी सीखेंगे, आप वैदिक एस्ट्रोलॉजी को वास्तु से कैसे रिलेट करना है वो सीखेंगे। वैदिक एस्ट्रोलॉजी से ही आगे एक्सटेंडेड हुई भी एस्ट्रोलॉजी कृष्ण मूर्ति पद्धति जिसको हम बोलते हैं केपी एस्ट्रोलॉजी, वो सीखेंगे। केपी में हिट कैसे ब्रेक करते हैं, वास्तु में कैसे देखते हैं वो सीखेंगे। पैंतालीस देवताओं के बारे में सीखेंगे, इंट्यूशन सब कुछ सिखाऊँगा। लेकिन कमर्शियल रहना, प्रोफेशनल रहना, ये भगवान गणेश जी की विद्या है, बिना उनकी कृपा के आती नहीं है, ये ध्यान रखना। ठीक, तुम कुछ तो भी कर लेना, अपनी विद्या का निरादर नहीं करना फ्री में पंडाल लगाकर। अभी हो गया साल में एक बार, वो बात अलग है। कोई तुम्हारा जन्मदिन हो गया, कोई एनिवर्सरी हो गई, कोई मूर्ति स्थापना हो गई, कोई गुरुकुल की स्थापना हो गई, उस महीने में थोड़ा बहुत हाँ ऐसा करते रहो फ्री वाला सिस्टम, लेकिन बी प्रोफेशनल। व्यक्ति के जीवन में 90% प्रॉब्लम सॉल्व हैं अगर पैसा बरस रहा है तब। एक दूसरे की परिवार में एक दूसरे की हँसी मजाक में कही हुई बातें भी बुरी नहीं लगती हैं, है ना। और जब पैसा नहीं होता है तो छोटी छोटी बातें चुभने लगती हैं, फ्रस्ट्रेशन होती है, इरिटेशन होती है। इसलिए पैसा जरूरी है।